आइए दोस्तों, अब जानते हैं वैज्ञानिकों के काम के बारे में। पहले जानते हैं उनका परिचय। दोस्तों, बहुत खोज करने पर मुझे परमाणु के विषय में कुछ जानकारी मिली है। इसको मैं अपने शब्दों में व्यक्त करूंगा। तो चलिए चलते हैं विशेष सूत्रों की तरफ। आखिर ये जानकारी कैसे पाई गई और इसकी शुरुआत कहां से हुई? दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि परमाणु हर मामले में पाया जाता है। इसे हम बहुत पहले रसायन क्षेत्र में पढ़ चुके हैं। तो आइए उस पर और जानकारी लेते हैं। दोस्तों, इसकी शुरुआत किसी वैज्ञानिक के दिमाग में आई थी करीब सौ साल पहले। उन्होंने इस पर काफी चर्चा भी की थी, साथ ही इस पर काफी विवाद भी हुआ कि आखिर परमाणु दिखते कैसे होंगे। तो फिर ग्राफिक मॉडल के जरिए इस पर पढ़ाई की गई, जो कि वक्त के साथ बदलती रही। दोस्तों, ग्राफिक की शुरुआत सन अठारह सौ में हुई थी। उसे पढ़ने के लिए हमें ग्रीस के प्राचीन काल में जाना पड़ा। परमाणु शब्द का मतलब होता है अविभाज्य। इसका मतलब भी यही होता है कि जो कभी अलग नहीं हो सकता। दोस्तों, प्राचीन यूनानी सिद्धांत में इसका श्रेय विद्वान लोगों को जाता है, पर इसके पहले भागीदार डेमोक्रिटस और उनके शिक्षक ल्यूसिपिकस को जाता है। उन्होंने ही बताया कि हर एक चीज परमाणु से बनी है और वो कभी अलग नहीं हो सकती, जो ना तो दिखाई देती है और ना ही आसानी से समझी जा सकती। दोस्तों, विद्वानों ने परमाणु पर अंदाजा लगाया कि उसका आकार बदलता रहता है, उसमें कुछ लोखंड धातु भी होंगे, इसलिए वे एक दूसरे से जुड़कर रहते हैं और इसी से लोखंड को कमरे के तापमान में ठोस क्यों है ये बताया। पानी परमाणु जो बहुत ही मुलायम और घसते रहता है, इसलिए वो कमरे के तापमान में भी किसी में आसानी से समा जाता है। दोस्तों, इसी खोज की वजह से हमें परमाणु के मॉडल देखने को मिले। दोस्तों, तो हम ये कह सकते हैं कि परमाणु सिद्धांत वह वैज्ञानिक सिद्धांत है जो पदार्थ परमाणु नामक कणों से बना है। परमाणु सिद्धांत इसकी उत्पत्ति को एक प्राचीन दार्शनिक परंपरा के रूप में बताता है, जिसे परमाणुवाद के रूप में जाना जाता है। इस विचार के अनुसार किसी को ग्रंथ लेना था और उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काटना था, जब तक वो एक आखिरी बिंदु तक ना पहुंच जाए जहां हम उसे और अधिक भागों में नहीं काट सकते। प्राचीन यूनानी दार्शनिकों ने पदार्थ के इन काल्पनिक अंतिम कणों को परमाणु कहा, जिसका अर्थ काटा हुआ था। दोस्तों, अब हम आगे जानेंगे कि कौन कौन से वैज्ञानिकों ने क्या क्या योगदान दिया। सबसे पहले हैं डेमोक्रिटस। दोस्तों, ये एक यूनानी दार्शनिक थे। एटम शब्द का प्रयोग करने वाले ये पहले व्यक्ति थे। इन्होंने सोचा किसी पदार्थ को लेते हैं और उसे विभाजित करते हैं और उसे तब तक विभाजित करते रहते हैं जब तक कि वो एक अंतिम बिंदु पर ना पहुंच जाए जहां आप इसे और अधिक विभाजित नहीं कर सकते। दोस्तों, ये मौलिक या बुनियादी इकाई थी जिसे डेमोक्रिटस ने परमाणु कहा।
उन्होंने इस थ्योरी को ब्रह्मांड का सिद्धांत कहा, जिसमें सभी पदार्थ परमाणु के होते हैं, जो कि पदार्थ के कण भी होते हैं। दूसरे हैं जॉन डाल्टन। ये आधुनिक परमाणु मॉडल में डेमोक्रिटस सिद्धांत को अनुकूलित करने वाले पहले व्यक्ति थे। अठारहवीं शताब्दी के अंत में परमाणु सिद्धांत की धारणा का उल्लेख किए बिना रासायनिक प्रक्रियाओं के बारे में दो कानून उभरे। दोस्तों, बहुत समय लगा इस पर जांच करने में। अठारह सौ तीन में अंग्रेजी रसायनज्ञ जॉन डाल्टन ने परमाणु के बारे में अच्छा संदर्भ किया। उन्होंने उसके चित्र बनाए प्राचीन ग्रीक में कि वो वो बहुत छोटे हैं, कड़क हैं और अलग नहीं होने वाले और सब एक जैसे ही हैं। उसके बाद पता चला आइसोटोप्स के बारे में, जो कि अलग एलिमेंट्स न्यूट्रॉन के होते हैं। दोस्तों, तब तक न्यूट्रॉन का आविष्कार भी नहीं हुआ था, करीब एक सौ बत्तीस साल में। इसमें हम जॉन डाल्टन को माफ कर सकते हैं क्योंकि ये सही अंदाजा था। उन्होंने ये भी पता किया कि कैसे कंपाउंड से जुड़ा हुआ है और वो पहले केमिकल के साथ सफल हुए, उसे कहते हैं एलिमेंट्स। दोस्तों, डाल्टन के सिद्धांत ने तो बता दिया था कि परमाणु क्या है, फिर भी इस पर खोज जारी थी और इस पर ही ये चिंगारी बढ़ती गई बीसवीं सदियों साल तक। और केल्विन ने राय दी कि ये भंवर जैसी संरचना है। दोस्तों, तीसरे वैज्ञानिक हैं एंटोनी लवोशियर। दोस्तों, द्रव्यमान के संरक्षण का नियम एंटोनी लवोशियर के काम के साथ जुड़ा हुआ है, जो बताता है कि रासायनिक प्रक्रियाओं में कुछ द्रव्यमान स्थिर रहता है, यानी अभिकारकों का द्रव्यमान उत्पादन के समान है। दूसरा निश्चित अनुपात का नियम था। दोस्तों, चौथे वैज्ञानिक हैं जोसेफ प्राउस्ट। सबसे पहले फ्रेंच रसायन शास्त्री जोसेफ प्राउस्ट द्वारा स्थापित इस कानून में कहा गया है कि यदि कोई घटक अपने अपने घटक रसायन तत्व में टूट जाता है तो घटक के द्रव्यमान में मूल रूप से मात्रा या स्रोत की परवाह किए बिना वजन द्वारा समान अनुपात होगा। जॉन डाल्टन ने इससे पिछले काम पर अध्ययन और विस्तार किया और एक नया विचार प्रस्तुत किया, जिसे बाद में कई अनुपातों के नियम के रूप में जाना जाता है। यदि एक ही दो तत्वों को कई अलग अलग यौगिकों में जोड़ा जा सकता है तो दो तत्वों के द्रव्यमान का अनुपात उनके विभिन्न यौगिकों में छोटी संख्याओं का प्रतिनिधित्व किया जाएगा। ये रासायनिक प्रक्रियाओं में एक सामान्य पैटर्न है जो उस समय डाल्टन और अन्य रसायन शास्त्रियों द्वारा देखा गया। दोस्तों, पांचवें वैज्ञानिक हैं थॉमस थॉमसन। इन्होंने अपनी पुस्तक रसायन विज्ञान के तीसरे संस्करण में जॉन डाल्टन के परमाणु सिद्धांत का पहला संक्षिप्त विवरण प्रकाशित किया। सन अठारह सौ आठ में जॉन डाल्टन ने रासायनिक दर्शन की एक नई प्रणाली के पहले भाग में एक खुलल खाता प्रस्तुत किया। दोस्तों, ये सब पढ़ने के बाद हमें ये पता चला कि पहला खुलासा सन अठारह सौ में हुआ था और अंग्रेजी भौतिक वैज्ञानिक जोसेफ जॉन थॉम्सन ने स्पष्ट रूप से बताया कि परमाणु इतना भी सही नहीं है कि कभी अलग नहीं हो सकता। उन्होंने उस पर जांच की कैथोड किरणों से जो बनता है डिस्चार्ज ट्यूब में, और बताया कि वो पॉजिटिव चार्ज पर अट्रैक्ट हो रहा है और नेगेटिव चार्ज पर रिपेल हो रहा है। तो उन्होंने बताया कि ये नेगेटिव चार्ज होगा। उन्होंने माप तोलने पर अंदाजा लगाया कि ये हाइड्रोजन से करीब करीब दो हज़ार टाइम्स हल्का है और मेटल चेंज कैथोड बना रहा है। इससे और ये समझ में आया कि Atoms में बहुत सारे पार्टिकल्स हैं। उन्होंने इलेक्ट्रॉन को ढूंढ निकाला और ये बताया कि वो अविभाज्य नहीं है, पर उसमें छोटे घटक भाग हैं। दोस्तों, इसी खोज के लिए उन्हें उन्नीस सौ छह में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ चार में उन्होंने मॉडल को आगे बढ़ाया था और उसका नामकरण करके the plum pudding model रखा। उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव चार्ज होके प्लम के बाहरी हिस्से में है, पर उनका ये मॉडल ज्यादा दिनों तक नहीं चला और उनके स्टूडेंट ने इस पर जांच की। दोस्तों, हमारे अगले वैज्ञानिक हैं एवोगेद्रो। डाल्टन के सिद्धांत के दोष को सन अठारह सौ ग्यारह में एवोगेद्रो ने ठीक किया था। एवोगेद्रो ने प्रस्ताव रखा कि किन्हीं भी दो गैसों की बराबर मात्रा समान तापमान और दबाव में समान संख्या में अणु होते हैं। एवोगेद्रो के नियमों ने उन्हें कई गैसों की डायनेमिक प्रकृति को कम करने की अनुमति दी, जिस पर उन्होंने प्रतिक्रिया दी। अगले वैज्ञानिक हैं जे जे थॉम्सन। इनका प्लम पुडिंग मॉडल उन्नीस सौ नौ में उनके एक पूर्व छात्र रदरफोर्ड द्वारा नकार दिया गया था, जिन्होंने पाया था कि परमाणु का अधिकांश द्रव्यमान और धनात्मक आवेश आयतन के बहुत छोटे अंश में केंद्रित होता है, जिसे उन्होंने बहुत मान लिया। साथियों, आठवें वैज्ञानिक हैं अर्नेस्ट रदरफोर्ड। ये और उनके सहकर्मी हैंस गीगर और अर्नेस्ट मॉर्सडन को थॉमस मॉडल के बारे में संदेह होने के बाद कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, जब उन्होंने अल्फा कणों के चार्ज टू मास रेशियो को मापने के लिए उपकरण बनाने की कोशिश की। भौतिक विज्ञानी रदरफोर्ड न्यूजीलैंड से थे और थॉमसन के स्टूडेंट थे। उन्होंने उस पर विश्वविद्यालय मैनचेस्टर में जांच करना शुरू किया। हालांकि उसे रेडियो एक्टिव इन्वेंशन के लिए उन्नीस सौ आठ में पहले ही नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका था। रदरफोर्ड ने प्रयोग करके देखा और कहा कि alpha positive particle sheet golden foil से भी आसानी से निकल रही है। वो इतने छोटे आकार का है कि उसके पास से Thomson model positive charge atom diffuse इतना हुआ कि उसे थोड़ा या फिर ही नो डिफ्लेक्शन के बराबर है। पर लास्ट में उन्होंने अपने प्रयोग से कुछ और ही प्रूफ किया। रदरफोर्ड न्यूक्लियर डिस्कवरी पर फिर से सोचने पर मजबूर हुए और कहा कि मॉडल के अनुसार nucleus पर पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन है। ये थॉमसन के मॉडल से थोड़ा तरक्की थी।
पर उन्होंने ये साबित नहीं किया कि nucleus पर इलेक्ट्रॉन क्यों घूमते हैं। दोस्तों, हमारे अगले वैज्ञानिक हैं नील्स बोहर। ये डेनिश भौतिकी विज्ञानी थे। इन्होंने रदरफोर्ड मॉडल से समस्या हल करनी चाहिए। उन्होंने ये देखा कि क्लासिकल मॉडल सही व्याख्या नहीं कर पाई कि परमाणु स्तर पर क्या चल रहा है। उसके बदले क्वांटम सिद्धांत शुरू करके इलेक्ट्रॉन और इसका अरेंजमेंट चालू कर दिया गया था। उन्होंने फिर आगे वही बात इलेक्ट्रॉन पर रिसर्च की, उसके शेल्स पता किए और कहा कि उसे वैल्यू में क्वांटिफाई नहीं कर सकते। इलेक्ट्रॉन इन ऊर्जा स्तरों के बीच अवशोषित करने या उत्सर्जित करने वाली ऊर्जा हो सकता है। दोस्तों, बोहर मॉडल ने परमाणु सिद्धांत पर कुछ खास साबित नहीं किया, पर क्वांटम सिद्धांत को आगे बढ़ाया और अभी भी वैज्ञानिक उस पर जांच कर रहे थे। ऑस्ट्रियन एरविन स्क्रोडिंगर, इनके बारे में हमने स्कूल टाइम पर भी पढ़ा होगा। उन्होंने कहा था कि इलेक्ट्रॉन्स वेव्स की तरह घूमते हैं, पर यह कुछ अलग ही था जिसकी खासियत थी वेव पार्टिकल ड्यूलिटी। दोस्तों, हमारे अगले वैज्ञानिक हैं जेम्स चैडविक। उन्नीस सौ बत्तीस में उन्होंने अंग्रेज भौतिक विज्ञानी जेम्स चैडविक द्वारा नामित न्यूट्रॉन की खोज की, जो कि अर्नेस्ट रदरफोर्ड के स्टूडेंट थे। उन्होंने परमाणु को जोड़ने वाले उप परमाणु सिद्धांत को पूरा किया। दोस्तों, ये कहानी खत्म नहीं हुई। उन्होंने ना सिर्फ ये पता किया कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मेकअप nucleus स्वयं विभाज्य कण हैं। कहा जाता है क्वार्क पर ये स्कोप के बाहर पोस्ट था। इससे ये पता चलता है कि परमाणु की कैसे वैज्ञानिक मॉडल से रिसर्च की गई थी और उससे ही नए मॉडल विकसित हुए।